हेलो मेरे प्यारे बच्चे, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी स्टडी। आप सभी बच्चे के मन में एक डर रहता है कि नीट का पेपर इस बार किस टाइप का आने वाला है। तो पेपर का लेवल काफ़ी इजी रहेगा, आप जिस हिसाब से सोच रहे हो उससे भी इजी पेपर आने वाला है। इस बात के लिए आप कंफर्म रहें। अगर आपको बिलीव नहीं होता है तो 2020 का आप क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए, आप जितना चैप्टर पढ़ाई कर चुके हैं वहाँ से एक एक क्वेश्चन आप लगा सकते हैं। तो अगर पेपर का लेवल इजी आने वाला है तो हम हार्ड क्वेश्चन क्यों ट्राई करें, उसमें अपना टाइम क्यों वेस्ट करें इतने कम टाइम में। अब जब अप्रॉक्सीमेट 35 डेज बचे हुए हैं, इस 35 में हमारा काम ये है कि एक्यूरेट पॉइंट टू पॉइंट वो क्वेश्चन डिस्कस करें जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और आपको पता होना चाहिए कि आपके बायोलॉजी और केमिस्ट्री में एनसीईआरटी से बाहर कुछ भी एक पॉइंट भी नहीं आया था, और जो फिजिक्स का भी लेवल था वो एकदम ओके ओके टाइप एनसीईआरटी का ही लेवल है। तो मैंने और मेरी टीम ने मिलके NCERT level based previous year question से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करके एक सीरीज़ लाया हूँ आपके लिए, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप डेली एक टेस्ट अटेम्प्ट करें और बचे हुए 35 दिन में कम से कम 35 टेस्ट अटेम्प्ट करके फिजिक्स में 160 प्लस का मार्क्स आप सिक्योर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, गूगल प्ले में जाके के स्क्वायर नाम का ऐप डाउनलोड कीजिए और वहाँ पे जाके कीर्तिमान टेस्ट सीरीज़ पे क्लिक कीजिए। वहाँ से ट्राई कीजिए कि कम से कम डेली एक टेस्ट आप अटेम्प्ट कर पाएँ। और अगर आप ऐसे लास्ट डे तक करते तो मैं इस बात का गारंटी देता हूँ कि आप 160 प्लस मार्क्स सिक्योर कर पाओगे। अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं किया है तो जस्ट फार्मूला को रिवाइज करो, उस चैप्टर का टेस्ट दो आप, वहाँ पे chapter wise test, full test सारे अवेलेबल हैं। आपको जो टेस्ट कंफर्टेबल हो वो टेस्ट दो आप और वहाँ से आप मार्क्स सिक्योर करो। Wish you all the best.